तो हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? और आ गया हूँ मैं एक और minecraft tutorial वीडियो के साथ। तो आज वाली वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Automatic castle door कैसे बनाना है, कि जिसके lever पे हम कम्प्लीटली इस तरह क्लिक करेंगे तो वो ओपन हो जाएगा और उसके बाद जब हम अंदर जाएंगे तो उसे क्लिक करने पे वो कम्प्लीटली बंद भी हो जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ, तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर आठ ब्लॉक की लंबाई की एक लाइन बना देनी है, जैसे कि मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। तो कम्प्लीटली आठ ब्लॉक तक हमें इसे खोद देना है और उसके बाद हमें यहाँ पे छः ब्लॉक में उसकी पौड़ाई बना देनी है, जो कम्प्लीटली इस तरह बन जाएगी, जिसे हमें चौरस में कम्प्लीटली कट कर देना है और उसके बाद उसको हमें पूरा का पूरा वहाँ पर खोद देना है। और उसे हमें खोदने के लिए कम से कम छः ब्लॉक की जो ऊंचाई होगी वहाँ तक हमें उसे कम्प्लीटली खोद देना है और उसके बाद ये ऐसे हमारा स्ट्रक्चर है वो रेडी हो जाएगा। तो अब हमें जहाँ पर गेट बनाना है उसके एग्जैक्टली नीचे हम यहाँ पर sticky piston लगा देंगे और उसके बाद यहाँ पर दो ब्लॉक्स की लेयर्स लगा देंगे और उसके बाद जो हमारा सिंपल piston है हम उसे इसके ऊपर लगा देंगे, जिसकी वजह से वो piston इन sticky piston पे अटैच हो जाए। तो अब यहाँ पर जो हमारे piston है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुके हैं। अब इसके बाद हमें यहाँ पर redstone repeater ले लेना है और redstone repeater को एग्जैक्टली इसी तरह यहाँ पे लगा देना है। और redstone repeater लगाने के बाद हमें उसे क्लिक करके ऐसे पीछे ले लेना है। दो तीन बार आपको क्लिक करना है और उसे कम्प्लीटली ऐसे पीछे ले लेना है, जिसकी वजह से हमारा करंट वहाँ पे थोड़ा कम ट्रांसपोर्ट होगा। और उसके बाद यहाँ पे जो redstone है हमें redstone से यहाँ पे इसे लगा देना है। सबसे पहले हम इसे टेस्ट कर लेंगे कि ये जो नीचे वाले piston है वो कम्प्लीटली वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। उसके बाद हम आगे का और बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारे नीचे वाले piston थे वो कम्प्लीटली वर्क कर रहे हैं। तो उसके बाद हमें जो ये piston को ऊपर कर लेना है और जो ऊपर वाले piston होंगे, जो सिंपल piston, उनके ऊपर इसी तरह हमें ब्लॉक लगा देना है कि जिसकी वजह से हम वहाँ पर redstone की जो वायर होगी हमारी वो हम वहाँ पर लगा सकें। तो ऐसे हमें सिंपल से redstone लगा देना है यहाँ पर और उसको नीचे वाला जो हमारा lever है उससे कनेक्टेड कर देना है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे जो दोनों के दोनों piston थे वो कम्प्लीटली वर्क करने लगे हैं। तो अब इस lever को हम यहाँ से निकाल देंगे और उसके बाद जो हमारा जो ये lever है हम उसे ऊपर जो बाहर की ओर है वहाँ पे हम लगा देंगे। तो उसके लिए मैंने एक इस तरह का सेटअप बनाया हुआ है कि जिसकी वजह से जो हमारा lever होगा वो lever कम्प्लीटली बाहर आ जाएगा और हम उसे बाहर से ईजिली ऑपरेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो हमने lever लगा दिया है तो lever हम ऑन तो कर देते हैं, लेकिन हमारे जो नीचे है तो नीचे सबसे पहले हमें जाके redstone repeater लेना है और उसे ऐसे लगा देना है कि जिसकी वजह से हमारी जो एनर्जी होगी जो redstone की वो आगे पास हो सके। तो कम्प्लीटली यहाँ पे हमारे जो piston है वो वर्क करने लगे हैं।
तो यहाँ पर जो हमारा गेट होने वाला है वो मैंने कम्प्लीटली रेडी कर दिया है। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, बड़ा बना सकते हैं, छोटा बना सकते हैं, जैसा भी आपको रिक्वायरमेंट हो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। अब इसके बाद मैं यहाँ पर sand ले लूँगा और sand को इसके ऊपर कम्प्लीटली बिछा दूँगा और अब मैं देखता हूँ कि ये कम्प्लीटली वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे ऊपर जो ब्लॉक्स है वो ब्लॉक्स भी आसपास उसके लगा दिए हैं। तो मैं ऑन करा तो यहाँ पर जो हमारा लास्ट वाला piston है वो कम्प्लीटली वर्क नहीं कर रहा और वर्क न करने का भी यहाँ पर एक रीज़न है कि उस तक जो एनर्जी है वो कम्प्लीटली पहुँच नहीं पा रही है। तो उसके लिए मैंने एक नया सेटअप भी तैयार कर दिया है कि जिसकी वजह से वहाँ पर एनर्जी कम्प्लीटली पहुँचेगी। जो हम यहाँ पर लंबा करके ले जा रहे थे उसे हमने यहाँ पर से एक ब्लॉक कम कर दिया है और जैसा हमने पहले बनाया था सेम टू सेम हमें यहाँ पर वैसा ही बना देना है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारे जो piston थे वो कम्प्लीटली वर्क करने लगे हैं और जो पाँचों के पाँच piston थे वो वो सारे के सारे वर्क कर रहा है। अब इसके बाद जो यहाँ पे हमारे redstone के जो हमने repeater लगाए थे उसको हमें यहाँ पे जैसा कि मैंने यहाँ पे लगा हुए लगाए हुए हैं सेम टू सेम आपको वैसे ही यहाँ पे लगाने हैं, वरना आपका ये जो piston है वो कम्प्लीटली वर्क नहीं कर पाएगा। तो इसके बाद हमें यहाँ पर जो हमारी जो sand है उसे ले लेना है और उसे कम्प्लीटली यहाँ पे लगा देना है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो पूरा का पूरा सेटअप था वो यहाँ पर कम्प्लीटली वर्क करने लगा है। इसके बाद हमें यहाँ पर जो भी ये खुली हुई जगह थी उसको हमें कम्प्लीटली कवर अप कर देना है। बस यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि redstone को हमें कवर अप नहीं करना, वरना हमारा redstone कम्प्लीटली वर्क नहीं कर पाएगा। तो इसके बाद हमें यहाँ पर जो हमारा गेट है उससे पाँच ब्लॉक की हाइट तक के ब्लैक stones लगा देने हैं और उसके बाद जो हमें यहाँ पर उससे एक ऊपर का स्टोन छोड़ देना है और उसके बाद हमें यहाँ पर कम्प्लीटली ऐसे पत्थर तोड़ देने हैं और यहाँ पर जो हमारे sticky piston थे उन्हें हम यहाँ पर ऐसे उल्टा होके लगा देना है कि उसका जो वुड वाला हिस्सा होगा वो नीचे की ओर रहे। अब उसके बाद जो उसके नीचे के जो एक ब्लॉक की लेयर है हमें उसे भी कम्प्लीटली तोड़ देना है और वहाँ पर हमें जो सिंपल piston होंगे उन सिंपल piston को ऐसे ही लगाना है कि जैसे उनके वुड के जो होंगे वो नीचे की ओर रहेंगे। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो हमारा ये हिस्सा होगा वो हमारा आगे का हिस्सा होने वाला है और उसके अलावा जो हम जितना भी अब बनाएंगे वो सब हमारे पीछे के हिस्से पे बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ब्लैक स्टोन ले लेने हैं और जो sticky piston थे उनके ऊपर ऐसे ऐसे लगा देना है और दो लेयर तक लगाना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर redstone repeater ले लेना है और जिसे यहाँ पे रखे थे कम्प्लीटली हमें वैसे रखने हैं और यहाँ पर redstone को हमें लगा देना है चारों ओर के जिसकी वजह से सारे के सारे repeater एक दूसरे से कनेक्टेड हो जाएंगे। और इन सबको कनेक्टेड करने के बाद सबसे पहले तो हम यहाँ पर टेस्ट कर लेंगे कि ये कम्प्लीटली वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो उसके पहले हम उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर lever लगाना है और lever को ऐसे हमें ऑन करना है। तो यहाँ पे जो हमारा piston था वो स्लोली गया, तो उसकी वजह से जो हमारे repeater थे उसे हम कम्प्लीटली जो फर्स्ट पोजीशन है वैसी ही पोजीशन में ले आएंगे। और अब हमारे जो piston है वो कम्प्लीटली वर्क करने लगे हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं।
तो इसके बाद हमें यहाँ पे सिंपली से ब्लैक स्टोन ले लेना है और ब्लैक स्टोन को सिंपली यहाँ पर जो नीचे वाले piston होंगे उन piston के आगे लगा देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर redstone ले लेना है और redstone इनके आगे लगा देना है कि जिसकी वजह से वो कम्प्लीटली वर्क कर पाए। और उसके बाद जो ये redstone होंगे हम उसे उन्हें, उन्हें ऊपर वाले lever से कनेक्टेड कर देंगे। तो अब यहाँ पर हमारे जो दोनों के दोनों piston है वो कम्प्लीटली वर्क कर रहे हैं, लेकिन जो नीचे वाला piston है वो फास्ट वर्क कर रहा है। तो उसे स्लो करने के लिए हम यहाँ पर जो redstone repeater पे हमने मैंने दो बार क्लिक कर दिया कि जिसकी वजह से वो कम्प्लीटली वर्क कर पाएगा। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि जो हमारा गेट है वो अब नीचे आ चुका है। तो सबसे पहले हम ऊपर जाएंगे और ऊपर जो ये lever है उसे पहले तो ऑफ कर देंगे और उसके बाद जो नीचे वाला lever होगा उस lever को हम ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा गेट है वो ऊपर आ चुका है, जिसकी वजह से हम अंदर आ पाएंगे। तो अब जो ऊपर वाला lever है जैसे मैं उसे ऑन करूंगा तो हमारा जो गेट है वो नीचे आ चुका है। तो ये कम्प्लीटली अब ये वर्क करने लगा है। तो अब यहाँ पर जो ऊपर lever है उसे हमें नीचे ले जाना है और वो नीचे ले जाना थोड़ा मुश्किल है, तो उसके लिए मैंने एक पूरा सेटअप बनाया हुआ है कि जिसकी वजह से आप उसे नीचे ले जा सके और जो पावर है वो भी यहाँ पर कंप्लीट मिल पाएगी। तो जैसे मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है वैसे आप यहाँ पे लगा सकते हैं और थोड़ी-थोड़ी दूरी पर आपको यहाँ पे redstone repeater लगाने हैं, जिससे जो हमारी पावर होगी वो ऊपर तक जाएगी। और जो वो इस जो lever के इस तरफ के जितने भी redstone repeater है उसे हमें फर्स्ट पोजीशन में रखना है कि जिसकी वजह से जो ऊपर वाले piston होंगे वो फास्ट वर्क करेंगे और सबसे पहले वो नीचे आएंगे। और उसके बाद जो ये पीछे वाला जो हिस्सा है उधर जो उधर भी हमें सेम वैसे ही redstone repeater लगा लगा के हमारी पावर ऊपर तक पहुंचानी है। लेकिन यहाँ पर जो redstone repeater होंगे हमें उन redstone repeater को सेकंड पोजीशन पे रखना है कि जिसकी वजह से वहाँ पर पावर कम आएगी और piston उसके बाद वर्क करेगा। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारा piston है वो कम्प्लीटली वर्क कर रहा है और हमारा गेट भी कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। तो गाइज़ यही था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और सब्सक्राइब करने का रीज़न ये है कि मैं यहाँ पर ऐसे ही अलग-अलग यूज़फुल content लाता रहता हूँ minecraft से जुड़े हुए, और उसके अलावा जो अदर गेमिंग्स है उसके जुड़े हुए भी content लाता हूँ। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लो और इसे शेयर भी कर दो।